Adhyatmik kahaniya. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने पसंदीदा YouTube channel आध्यात्मिक कहानियों में। दोस्तों, आज की कहानी है पिनाक की कथा। जी हाँ, जो कि है ramayan से। चलिए शुरू करते हैं। दूसरे दिन प्रातः काल राजा जनक ने महर्षि विश्वामित्र से कहा, हे राजन, दशरथ के इन दोनों राजकुमारों की इच्छा पिनाक नामक धनुष को देखने की है, अतः आप इनकी इच्छा पूर्ण करने के लिए व्यवस्था कीजिए। राजा जनक के कुछ कहने के पूर्व ही राम ने कहा, हे नरश्रेष्ठ, पहले आप हमें पिनाक का वृत्तांत सुनाइए। हमने सुना है कि पिनाक शंकर जी का प्रिय धनुष है। शिवजी के पास से ये आपके पास कैसे आया? इस पर मिथिलापति जनक बोले, हे राम, एक बार प्रजापति दक्ष ने एक बड़ा विशाल यज्ञ किया। दक्ष जी शंकर जी के स्वसुर थे। अपने जामात से अप्रसन्न के कारण उन्होंने उस यज्ञ में ना तो शिवजी को आमंत्रित किया और ना ही अपनी पुत्री यानी कि सती को। पति के समझाने बुझाने की परवाह ना करते सती अपने पिता के यहाँ यज्ञ करने के लिए पहुंच गई। वहां सती का बहुत अपमान हुआ। सती ने देखा कि देवताओं के लिए यज्ञ का जो भाग निकाला गया है उसमें शिव जी का भाग था ही नहीं। इससे क्रूर होकर सती ने यज्ञ कुंड में कूदकर अपने प्राण त्याग दिए। महादेव जी के गणों ने जो सती के साथ राजा दक्ष के यहाँ आए थे, लौटकर महादेव जी को सारा की सारा वृत्तांत सुनाया। सती की मृत्यु की सूचना पाकर महादेव जी बड़े ही क्रोधित हुए। उन्होंने राजा दक्ष की यज्ञ भूमि में जाकर उस यज्ञ को नष्ट कर डाला। फिर वे अपना पिनाक नामक धनुष चढ़ाकर देवताओं को मारने के लिए अग्रसर हुए, क्योंकि देवताओं ने उस यज्ञ का भाग महादेव जी को नहीं दिया था। महादेव जी का ये रौद्र रूप देखकर सारे की सारे देवता बहुत भयभीत हुए। देवताओं ने अनुनय विनय करके महादेव जी का क्रोध शांत किया। क्रोध शांत होने पर महादेव जी ने पिनाक को देवताओं को दे दिया और कैलाश पर्वत लौट गए।
देवताओं ने उस धनुष को हमारे पूर्व पुरुष देवरात को दिया था, तभी से वह धनुष हमारे यहाँ पर रखा है। हमारे पूर्वजों का स्मृति चिन्ह होने के कारण हम इस धनुष की देखभाल सम्मान के साथ करते आ रहे हैं। इसी बीच एक बार हमारे राज में अनावृष्टि के कारण सूखा पड़ गया, जिससे प्रजाजनों को भयंकर कष्ट का सामना करना पड़ा। उस कष्ट से मुक्ति पाने के लिए मैंने एक बहुत बड़ा यज्ञ किया। पुरोहितों के आदेश अनुसार मैंने अपने हाथों से खेतों में हल चलाया। हल के भूमि खोदते खोदते भगवान की इच्छा से मुझे एक परम रूपवती कन्या प्राप्त हुई। उसे मैं अपने राजमहल में लेकर आया और उसका नाम सीता रखकर अपनी पुत्री के समान उसका लालन पालन करने लगा। जब सीता किशोर अवस्था में गई तो दूर दूर तक उसके सौंदर्य एवं गुणों की ख्याति फैलने लगी। देश देशांतर से राजकुमार उनके साथ विवाह करने के लिए ललायित होने लगे। मैं अद्भुत पराक्रमी योद्धा के साथ ही सीता का विवाह करना चाहता था। अतः मैंने ये प्रतिज्ञा कर ली कि शिव जी के धनुष पिनाक पर प्रत्यक्षा चढ़ा देने वाले वीर राजकुमार ही सीता का पति होगा। मेरी प्रतिज्ञा की सूचना पाकर सहस्त्र राजकुमार और राजा महाराजा समय समय पर अपने बल की परीक्षा करने के लिए यहाँ आते रहे, किंतु पिनाक का प्रत्यक्षा चढ़ाना तो दूर, वह उसे हिला तक नहीं पाए। जब वे अपने उद्देश्य में इस प्रकार निराश हो गए तो वे सब मिलकर मेरे राज में उत्पात मचाने लगे। मेरे प्रदेश को चारों ओर से घेर लिया और निरीह प्रजाजनों को लूटकर आतंक फैलाने लगे। मैं अपनी सेना को लेकर उनके साथ निरंतर युद्ध करता रहा। वे अनेक राजा थे, उनके पास सेना भी बहुत अधिक थी, इसलिए इस संघर्ष में मेरी बहुत सी सेना नष्ट हो गई। इस पर मैंने भगवान को सहारा मानकर उनकी तपस्या की। मेरी तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान ने मुझे देवताओं की चतुर्गुणी सेना प्रदान की। उस सेना से अतायाती राजाओं के साथ भयंकर युद्ध किया और सभी उपद्रव राजकुमारों को भगाया। उनके भाग जाने के बाद मैंने सोचा कि एक विशाल यज्ञ करने इस अवसर पर ही अपनी प्रतिज्ञा पूरी करूं और सीता का विवाह कर निश्चित हो जाऊं। इसलिए मैंने इस महान यज्ञ का आयोजन किया है।
अब जो कोई भी महादेव जी के इस धनुष की प्रत्यंचा चढ़ा देगा, उस वीर पुरुष के साथ मैं अपनी अनुपम गुणवंती पुत्री सीता का विवाह करके निश्चित हो जाऊंगा। दोस्तों, ये थी कहानी, बहुत ही रोचक थी, जो कि थी ramayan से, जिसका नाम था पिनाक की कथा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको मेरे द्वारा सुनाई गई कहानी पिनाक की कथा पसंद आई हो तो मेरे चैनल आध्यात्मिक कहानियों को तुरंत लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। अगर आप ऐसी ही रोचक धार्मिक और पौराणिक कहानी सुनना पसंद करते हैं तो मेरे चैनल आध्यात्मिक कहानियों को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपको मिलती हूँ जल्द ही नई रोचक कहानी और जानकारी के साथ। आप देख रहे थे आपका अपना पसंदीदा YouTube channel adhyatmik kahaniya.